Hello dear, welcome once again. So आज हम बात करेंगे T Raveendra Babu versus Bar Council of India के केस की। बहुत ही इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग केस है जो एक competition law एस्पिरेंट और एक लॉ एस्पिरेंट को जानना ही चाहिए। तो आप इस केस के बारे में जानेंगे और आपको पता चलेगा इसके फैक्ट्स कितने इंटरेस्टिंग है। तो चलिए शुरू करते हैं without wasting any further time. First of all case का नाम आप याद रखिए, T raveendra babu, जिन्होंने केस फाइल किया। किस पे केस फाइल किया? Bar Council of India पे, जिससे हम अपना रजिस्ट्रेशन लेते हैं आफ्टर कंप्लीटिंग our law. तो उसी पर इन्होंने केस कर दिया। क्यों किया भाई, चलो जानते हैं। हुआ क्या, a complaint filed by T Raveendra Babu who aspired to pursue law after his retirement. अब मैं आपको वर्ड बाय वर्ड भी पढ़ के बता सकता हूँ या फिर मैं आपको एक ऐसी स्टोरी सुना देता हूँ हुआ क्या था। देखो हुआ क्या कि ये जो पर्सन है T raveendra babu, ये गवर्नमेंट जॉब में थे, ठीक है। इन्होंने वीआरएस ले ली, मतलब वॉलंटरी रिटायरमेंट सर्विस इन्होंने ले ली। क्यों ली? क्योंकि इन्हें लॉ करनी थी। अब इनके अंदर इंटरेस्ट जागा होगा, इन्होंने ले ली। अब लॉ इन्होंने किया तो इन्होंने एंट्रेंस दिया आंध्र प्रदेश का, ठीक है। आंध्र प्रदेश का जो भी टॉप कॉलेजेस में एडमिशन के लिए एंट्रेंस होता है वो इन्होंने दिया। अब इन्होंने दिया और इन्होंने फर्स्ट रैंक सिक्योर कर ली, पूरे स्टेट में ये फर्स्ट आ गए। अब भाई बहुत ही अच्छी बात है, ये फर्स्ट आ गए। इतना इनकी एज थी फिफ्टी टू अराउंड, तो इन्होंने टॉप कर लिया पूरे स्टेट में। अब तो इन्हें लॉ में मतलब इनका इंटरेस्ट वैसे भी शो हो ही रहा था, तो अब इन्होंने टॉप भी कर लिया, सब कुछ हो गया, एंट्रेंस पास हो गया। अब ये गए एडमिशन के फर्दर प्रोसेस पे। अब फर्दर प्रोसेस पे गए तो भाई स्टेट वालों ने कहा कि नहीं, हमने तो रूल निकाला है, Bar Council of India ने बोला कि thirty years is the maximum age limit for general category. अब आप हो गए फिफ्टी टू के, सॉरी आप लॉ नहीं कर सकते। अब इन, इन्होंने कहा अरे भाई ऐसा कैसे, मैंने वीआरएस ले ली लॉ करने के लिए, पूरे स्टेट में टॉप कर लिया, अब आप कह रहे हो कि नहीं नहीं तीस साल के हो गए तो आप पढ़ ही नहीं सकते, ये कैसा, ये तो हमारा राइट है पढ़ने का। तो इनका मूड सटक गया और ये चले गए कोर्ट में। अब ये कोर्ट में चले गए तो देखो हुआ क्या, इन्होंने सिंपल से बोला competition कमीशन ऑफ इंडिया पे गए ये। अब क्यों गए वो देखो आगे हम मैं बताऊंगा क्या हुआ। तो ये गए competition कमीशन ऑफ इंडिया के पास, इन्होंने कहा देखो भैया Bar Council of India जो है ना ये अब्यूज़ कर रहा है अपनी dominant position by imposing a maximum age limit for admissions into legal education. कह रहे भाई देखो लीगल एजुकेशन में ऐसा तुम मैक्सिमम एज का क्राइटेरिया रख रहे हो और आप तो अपनी डोमिनेंट पोजीशन को अब्यूज़ कर रहे हो, क्योंकि आपको पता है कि आप ही हो जो हो, जो डिसाइड करोगे आप ही हो, Bar Council of India हो, तो जो रूल बना दोगे फॉलो करना ही पड़ेगा। तो इन्होंने बोल दिया भाई competition कमीशन ऑफ इंडिया पे कि नहीं ये तो डोमिनेंट पोजीशन का अब्यूज़ है। अब एलिगेशंस और क्या थे ये तो छोटे में मैंने फैक्ट्स बताए।
It was alleged that Bar Council of India has acted in contravention of section 4. इन्होंने सेक्शन 4 का वायलेशन किया है by abusing its quintessential position of controlling legal education, क्योंकि legal education all over India में कौन कंट्रोल कर रहा है? Bar council of India. और इन्होंने कहा ये सेक्शन 4 जो कि अब्यूज ऑफ डोमिनेंट पोजीशन है उसको वायलेट करता है and practice in India and thereby imposing barriers to new entrants in legal position. ये नए लोगों को आने ही नहीं दे रहा, क्योंकि इसे पता है नए लोग आएंगे तो हो सकता है कि जो भी ये चेयरमैन और ये भी जो भी सब बड़ी-बड़ी पोजीशन पे है उसके लिए competition बढ़ जाएगा, या फिर अच्छे अच्छे एडवोकेट्स और आ जाएंगे तो उनका competition बढ़ जाएगा। इसलिए ये बार कर रहा है, नए लीगल एंट्रेंट्स को आने से बार कर रहा है। और ये सेम कंडीशन मैच होती है जब हम देखते हैं ना abuse of dominant position section 4, वहाँ पे क्या होता है, अगर कोई भी एग्जिस्टिंग प्लेयर दूसरे को आने से बार करता है एम मार्केट में तो वो डोमिनेंट पोजीशन का अब्यूज़ माना जाता है। तो इसी बेसिस पे ये competition कमीशन ऑफ इंडिया के पास गए और इन्होंने अपने ये फैक्ट्स रखे। अब देखते हैं हुआ क्या आगे। अब देखो सीसीआई ने बोला ठीक है कि चलो हम आपका केस सुन भी लेते हैं, लेकिन, लेकिन सुनो, इन्होंने क्या किया, हम आपकी कंप्लेन को रिजेक्ट इसीलिए कर रहे हैं क्योंकि in order to sustain allegations, अगर हमें bar council of India के ऊपर एलिगेशन को सुने या फिर सस्टेन करें, उसके लिए ये होना चाहिए कि bar council of India enterprise की डेफिनेशन में आए, क्योंकि जो वर्ड ENTERPRISE है, मैंने स्पेसिफिक वीडियो बनाई है ENTERPRISE के ऊपर कि ENTERPRISE वर्ड competition के लिए कितना वैल्यूएबल है, कितना इस इंपॉर्टेंस रखता है। क्यों? क्योंकि उसमें बोला ही गया है कि आप फर्दर क्राइटेरिया बाद में देखोगे, पहले आप देखोगे कि जिसके ऊपर एलिगेशन लगे हैं वो ENTERPRISE के अंदर फॉल भी कर रहा है कि नहीं। तो सीसीआई ने यही बोला कि नहीं भैया, bar council of India enterprise की डेफिनेशन में ही फॉल नहीं कर रहा। हो सकता है उन्होंने पोजीशन का अब्यूज़ किया हो, लेकिन जब वो ENTERPRISE ही नहीं है तो हम आगे तो बढ़ ही नहीं सकते। क्यों नहीं है ENTERPRISE? या आप ENTERPRISE की डेफिनेशन देखेंगे, मैं इसका लिंक दे देता हूँ, वहाँ आपको समझ में आ जाएगा कि ENTERPRISE क्या होती है। So it was observed that the functions carried out by Bar Council of India are regulatory, और Bar Council of India सिर्फ रेगुलेट करता है लीगल एजुकेशन को पूरे इंडिया में, और ना ही वो उसको मतलब सिर्फ रेगुलेट करने का काम है, ना ही वो कोई अब्यूज़ नहीं कर रहा, डोमिनेंट पोजीशन पे नहीं है, ठीक है। In respect of legal profession therefore it can not be termed as an enterprise, और ये ENTERPRISE तो है ही नहीं क्योंकि इसका सिर्फ काम रेगुलेशन का है और किसी और चीज़ का काम नहीं है। तो इसलिए सीसीआई ने बोला कि नहीं भैया आपका केस रिजेक्ट होता है। सो आई होप आपको ये Case Law इंटरेस्टिंग लगा होगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो आप चैनल को SUBSCRIBE कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। Bye bye.